हेलो दोस्तों, नमस्कार। फ्री STOCK MARKET CLASSES इस चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में ही बेल आइकन को भी हिट करके ऑल ज़रूर सिलेक्ट करके रख लेना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइमली यहाँ पे मिलता रहे। तो चले दोस्तों, फिलहाल अब इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं ज़रूर आप लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को पूरा देख लेना, क्योंकि इस वीडियो में लगभग हम लोग पाँच से छः मेजर पॉइंट्स को कवर करने वाले हैं। एंड ये जो लास्ट के दो पॉइंट्स है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड इससे रिलेटेड जो प्रैक्टिकल भी हम लोगों ने देखा था, जो हमारा दूसरा चैनल है वो मतलब वहाँ के लिंक भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूँगा, तो जो भी आप यहाँ पे चीज़ें सुनने वाले हो, देखने वाले हो, उसका एग्जाम्पल भी आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। तो ऐसा मत करना कि बीच में ही वीडियो छोड़ दिया तो फिर मतलब टाइम वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इस वीडियो को। तो टॉपिक क्या है दोस्तों, जैसे कि आपको पता है हर कोई अपना शेयर मार्केट में पोर्टफोलियो बनाता है खुद से, ठीक है। एंड खुद से शेयर मार्केट में पोर्टफोलियो बनाने वाले हर किसी व्यक्ति की एक ही ख्वाब इच्छा होती है कि भाई मल्टी बैगर स्टॉक्स मिलने चाहिए। सो मल्टी बैगर स्टॉक्स कैसे ढूंढे जाते हैं, इससे रिलेटेड ऑलरेडी डिटेल में वीडियो मैंने पिछले सैटरडे के दिन बना के रखा हुआ था, उसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा हुआ है। सो, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले दोस्तों कि पेनी स्टॉक से रिलेटेड, यस, कि मल्टी बैगर पेनी स्टॉक्स हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करें, इससे रिलेटेड भी बहुत सारे लोग सवाल यहाँ पे पूछते रहते हैं, ठीक है। एंड इस वीडियो की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, इसी टॉपिक को हम लोग डिटेल में यहाँ पे कवर करने वाले हैं अलॉन्ग विथ लॉजिक। यस दोस्तों, देखिए शेयर मार्केट में हो या फिर ज़िंदगी में हो, कोई भी चीज़ अगर आप करते हो ना, उसके पीछे ना कोई एक लॉजिक होना चाहिए। अगर आप तुक्केबाजी करते हो ना तो फिर कोई मतलब नहीं है। बोलने के लिए शेयर मार्केट है, फिर आप जुआ ही खेल रहे हो यहाँ पे। एंड इस वीडियो में यहाँ पे पेनी स्टॉक्स कैसे हम लोग मल्टी बैगर अच्छे पेनी स्टॉक हम लोग कैसे चुन सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, वो मैं आपके सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। तो इसके चलते आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को यहाँ पे मिलने वाली है। बट उससे पहले क्लियर कट डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, दो डिस्क्लेमर। सबसे पहला डिस्क्लेमर है कि इस वीडियो में कुछ दो तीन स्टॉक्स मैं आप लोगों के सामने रखने वाला हूँ, जस्ट फॉर एग्जाम्पल पर्पस, ठीक है। वो भाई कोई रिकमेंडेशन नहीं है। बहुत सारे लोग जो एकदम पॉपकॉर्न की तरह उछलते हैं, बहुत जल्दबाजी होती है आजकल की जनरेशन के बच्चों में, आपको पता ही है, वो नाम देख के ही भागना शुरू कि चलो भाई बोल दिया, लगता है ये रिकमेंडेशन है, खरीद लो। अरे बाबा नहीं, क्या बोल रहा हूँ, क्यों बोल रहा हूँ, एग्जाम्पल बता रहा हूँ, उसके पीछे रीज़न क्या है, लॉजिक क्या है, वो मेजर चीज़ है। तो ये सबसे पहले डिस्क्लेमर लेकर चलो कि जो शेयर्स मैं आपको बताने वाला हूँ वो स्टडी पर्पस के लिए एग्जाम्पल है, उदाहरण के लिए है। And second most important disclaimer, second वाला, कि हमारा मेजर फोकस भाई अच्छे क्वालिटी स्टॉक्स के ऊपर ही रहने चाहिए। बट फिर भी पोर्टफोलियो अगर आप बना रहे हो ना, एंड अगर आपको पेनी स्टॉक अपने पोर्टफोलियो में रखने हैं ना, एक दो पेनी स्टॉक रखने ना, तो चलिए उसके पीछे भी कुछ तो लॉजिक होना चाहिए, तो वही मैं आपके सामने यहाँ पे पेश करना चाहूँगा। एंड सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे हम लोग पेनी स्टॉक को क्या बोलते हैं, रद्दी स्टॉक्स बोलते हैं। रद्दी क्यों?
क्योंकि जो आपके घर में स्क्रैप रहता है, न्यूज़पेपर की जो रद्दी बनती है ना, वो आप देने के बाद शायद से सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये कुछ तो आपको मिलते होंगे। यस, वही पैसा ऐसे पेनी स्टॉक्स में लगाना होता है एक्सपेरिमेंट करने के लिए। अपना हार्ड अर्न मनी, सैलरी वाला पैसा भाई पेनी स्टॉक में डालना नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखा गया तो पैसे डूबने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। सो अगर 100, 200, 300 अगर डूब गया तो कहीं हम लोग रास्ते पे नहीं आएंगे। बट ऐसे बहुत सारे मैं लोगों को देख चुका हूँ लालच के चलते, ठीक है, अपने सैलरी का बड़ा बड़ा पोर्शन, बहुत सारे ऐसे बेवकूफ़ भी देख चुका हूँ कि पूरी सैलरी डाल देते पेनी स्टॉक में, आगा पीछा कुछ पता नहीं है, बस तुक्केबाजी कर लेते, चल गया तो ठीक है, नहीं चल गया तो डूब जाते हैं। तो ऐसा नहीं करना है, ये स्टंट नहीं मारने हैं, ठीक है। जो भी चीज़ करते हो उसके पीछे कुछ लॉजिक होना चाहिए एंड वही लॉजिक मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे पेश करने वाला हूँ। तो जैसे मैंने कहा कि जो मैं स्टेप्स आपको बताने वाला हूँ उन स्टेप्स को आप भी यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। ये स्टेप्स मैं खुद फॉलो करता हूँ एंड बहुत अच्छे खासे रिजल्ट मुझे आज तक यहाँ पे इन स्टेप्स को फॉलो करके मिले भी हैं। तो कुल मिला के हम लोग पाँच से छः स्टेप्स को यहाँ पे मैं आपके सामने रखने वाला हूँ कि अगर मैं किसी पेनी स्टॉक में जाने का विचार करता हूँ तो ये पाँच छः चीज़ों को मैं देखता हूँ एंड अगर वहाँ पे अगर कोई ऐसा सिनेरियो क्राइटेरिया अगर बन रहा है, ठीक है, तो उस क्राइटेरिया के हिसाब से उन स्टॉक्स में मैं थोड़ा सा रिस्क लेकर, जैसे मैंने कहा कि इतना ही पैसा लगाता हूँ कि चलो कल ज़ीरो भी हो गया तो भी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, उस हिसाब से मैं एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश यहाँ पे करता हूँ। और कुछ मैंने एक्सपेरिमेंट ऐसे किए भी थे, उसके मैं प्रूफ भी अभी आप लोगों को यहाँ पे वीडियो के माध्यम से यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों। Point number one, criteria number one, अगर किसी पेनी स्टॉक में अगर मुझे जाना है, मुझे मुझे तो सबसे पहला मेरा भाई क्राइटेरिया होता है चार्ट पैटर्न। यस, देखिए कोई भी चार्ट पैटर्न अगर आप शेयर मार्केट में ओपन करोगे ना, उसका पैटर्न एक ही रहता है, लेफ्ट टू राइट वो चार्ट पैटर्न चलता है। और मुझे चाहिए भाई लेफ्ट टू राइट ऊपर जाने वाला chart pattern, left to right ऊपर जाने वाला, लेफ्ट से लेकर राइट तक नीचे जाने वाला नहीं चाहिए मुझे, ठीक है। मतलब अगर मैं आपको एग्जांपल दिखा दूं, ये वाला चार्ट पैटर्न देखिए, ये कैसा है, ये लेफ्ट से लेकर राइट तक, हर चार्ट पैटर्न लेफ्ट से राइट ही चलता है। तो ये तो लेफ्ट से राइट नीचे जा रहा है भाई, नहीं चाहिए मुझे। इवन दो ये पेनी स्टॉक ही है, आप देख सकते हैं एक ज़माने में सौ पे चलता था, आज एकदम पाँच चार रुपये पे चलता है, नहीं चाहिए। देन ये वाला चार्ट पैटर्न देखिए, लेफ्ट से लेकर राइट तक कैसा जा रहा है, मुझे तो ऊपर जाने वाला चाहिए था, अरे भाई ये तो नीचे जा रहा है। पर देखा गया ना दोस्तों, हकीकत ये है 99% रिटेल इन्वेस्टर को ये चार्ट पैटर्न काफ़ी पसंद आता है। वो ऐसे पेनी स्टॉक में पैसे दबा कर लगाते हैं, क्यों पता है उनका लॉजिक क्या है भाई, एक ज़माने में ही हज़ार रुपये देखने को मिल रहा था, पंद्रह सौ पे देखने को मिल रहा था, आज तो ये दस रुपये पे है, तो ये वापस हज़ार पंद्रह सौ का हो जाएगा। ये उनको मतलब बोलते हैं ना, ऐसे ख्यालों में ही वो पैसा लगा देते हैं। और ऐसा छोटा मोटा भी नहीं, सौ दो सौ भी नहीं, ए, लगा देंगे एकदम पचास साठ हज़ार रुपया, ठीक है, all is well all is well बोलकर लगा देते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉक जिस लेवल पे है, लोअर लो लोअर लो काट के नीचे ही चला गया है, तो नहीं नहीं वापस यहाँ पे आएगा, खुद को ही मतलब बोलते हैं ना बनाने जैसी चीज़ें यहाँ पे करते हैं। तो ऐसे स्टंट यहाँ पे नहीं करने दोस्तों। कितनी बार मैंने यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर को यहाँ पे ये चीज़ सिखाने की, समझाने की कोशिश की है। ठीक है, अभी ऐसे एक कोई तो स्टॉक था कि जिसका left to right chart pattern पूरा नीचे था, 2000 का स्टॉक था कुछ तो, और लिटरली 2-3 रुपये तक आया था। अरे सर पता नहीं है ये वापस आपको कुछ तो होने वाला है 2000, अरे भाई वो कोर्ट में है और कुछ हफ्ते के बाद वो कंपनी डीलिस्ट हो गई। अब पूछ रहे हैं कि सर अब मैं क्या करूँ, अब क्या करोगे, गया पैसा। तो ये ऐसा मतलब इमोशनल डिसीजन नहीं लेना। ये इस प्रकार के जो पेनी स्टॉक होते हैं ना, इनमें जो लोग जाते हैं ये इमोशनल इन्वेस्टर होते हैं कि वापस जाएगा, ऊपर जाएगा, ये होगा वो होगा। अरे भाई बिजनेस कौन देखेगा, कुछ तो लॉजिक होना चाहिए। जैसे मैंने शुरुआत में ही कहा लॉजिक होना चाहिए कुछ तो। तो ये इस प्रकार के पेनी स्टॉक्स में बिल्कुल भी नहीं। ये वाला पेनी स्टॉक देखिए, कोई रिकमेंडेशन नहीं, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि चार्ट पैटर्न मैं कैसे आइडेंटिफाई करता हूँ। ये देख रहे हो आप यहाँ पे देखिए, बीच लेफ्ट टू राइट देखिए, सबसे पहले ऊपर जा रहा है। ऐसा नहीं है कि ऊपर कहीं तो चार सौ चार हज़ार था और आज 4 रुपये पे आ रहा है करके, नहीं। लेफ्ट टू राइट आप देख सकते हैं कुछ तो स्कोप है इसमें। और बीच बीच में देखिए ऐसा भागता है, देन बीच में यहाँ पे भी देखिए सडनली यहाँ पे भागा, हाँ नीचे आ जाता है, बट कुछ तो स्कोप है कि भाई पैसा बने करके। और इसके पहले भी हम लोगों ने इस प्रकार के पेनी स्टॉक को यहाँ पे कवर यहाँ पे किया था। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये पेनी स्टॉक कौन सा है, Urja Global करके। कोई रिकमेंडेशन नहीं, मैं आपको जस्ट एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ठीक है। एंड Urja Global से रिलेटेड आपको याद है हम लोगों ने वीडियो भी बनाया था, कितने रुपए पे था तब, ये 2 रुपये पे था। आपको देखना है वो पुराना वीडियो, लिंक ऊपर आई बटन पे है। इसके पीछे का लॉजिक ही यही था कि भाई आज नहीं तो कल ये शायद से भाग जाए करके। अच्छी बात है भाई, 12 रुपये 13 रुपये, और ये 12-13 तो अभी है, बीच में तो आप देख सकते हो कितने तक चला गया था ये, लगभग थर्टी, थर्टी फोर तक चला गया था। आप एग्जैक्टली कैलकुलेट करोगे तो आपको मिलेगा, ये देखिए 33.40 ऐसा कुछ तो, मतलब 35 के आसपास ये चला गया था, 2 रुपये का स्टॉक। मतलब इस प्रकार से लॉजिक लगाने होते हैं दोस्तों, ऐसा नहीं कि कुछ भी करके तुक्केबाजी की करके। और इसका लिंक भी मैंने ऊपर आई बटन पे आपको दे दिया जस्ट फॉर एजुकेशनल पर्पस। ये बार बार मैं बोलते रहूँगा क्योंकि, अ, ब्लाइंड फॉलोअर्स बहुत सारे हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। देन दोस्तों क्राइटेरिया नंबर 2 कौन सा, तो दोस्तों बड़े इन्वेस्टर। यस, बड़े इन्वेस्टर आपको पता है शेयर मार्केट में बहुत सारा पैसा होता है उनके पास, या फिर आप बोल सकते हैं mutual fund, F I S, D S. अगर ये किसी पेनी स्टॉक में अगर पैसा लगा रहे हैं तो वो पेनी स्टॉक मेरे भी रडार पे आ जाता है। ऐसी बात नहीं कि मैं उन पेनी स्टॉक में जाके पैसा लगाता हूँ करके। एंड ऐसे देखा गया ना तो पेनी स्टॉक यूजुअली मिलते नहीं जहाँ पे mutual fund, F I S, D S आपको देखने को मिले, बट फिर भी कभी-कभी ऐसा सिनेरियो बन जाता है, exceptional cases, rare exceptional cases कभी-कभी मिल जाते हैं। एंड अगर मिला तो ज़रूर मैं उस पे-, पेनी स्टॉक को ज़बरदस्त तरीके से स्टडी करता हूँ। एंड खास करके आपने देखा होगा कि शेयर मार्केट में कुछ बड़े प्लेयर्स भी होते हैं। अभी ये बड़े प्लेयर्स बड़े कैसे बनते हैं भाई, कि इनके पास ना इंटरनल इन्फो-, इनसाइडिंग इन्फॉर्मेशन होती है और उस हिसाब से वो किसी स्टॉक में चले जाते हैं। ऐसे हम लोगों ने बहुत बार देखा है कि एक पेनी स्टॉक पूरी तरीके से तबाह है एंड देन देखा कि भाई किसी बड़े प्लेयर ने उसमें जाके सीधा मतलब 200 करोड़ लगा दिया। ऐसा क्या हो गया भाई उस कंपनी में? कुछ नहीं, उनके पास इंटरनल इन्फॉर्मेशन होगी कि भविष्य में कोई तो बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा करके। और बाद में ऐसे ही हुआ 3-4 महीने के बाद एंड फिर सडनली वो स्टॉक ज़बरदस्त भाग गया करके। तो अगर कोई ऐसी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाती है तो उस पेनी स्टॉक को आप चाहो तो कंसिडर कर सकते हो। कंसिडर करना मतलब स्टडी करना, खरीदना है नहीं खरीदना है वो बात की बात। एंड अगर जाना भी है तो आपको जैसे मैंने कहा कि रद्दी का पैसा, बहुत ही छोटा पैसा लगाना होता है, ताकि अगर कल कुछ उन्नीस बीस भी हो जाए, हम गलत भी हो जाए तो भाई हम रास्ते पे ना आ जाए। तो ये वाला पॉइंट भी आपको पता है यहाँ पे होना चाहिए। देन दोस्तों point number three, promoter of the company. Yes, usually किसी भी पेनी स्टॉक में अगर मैं जाने की कोशिश करता हूँ, एक बार मैं चेक करता हूँ कि भाई कुछ तो डिसेंट प्रमोटर होने चाहिए। I am not saying कि सेवेंटी परसेंट होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट प्लस होना चाहिए, कुछ तो थोड़ा बहुत तो प्रमोटर होने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि प्रमोटर पहले तो थे सेवेंटी परसेंट और अभी कितना है तीन परसेंट चार परसेंट, अरे भाई प्रमोटर ही भाग गए। अगर प्रमोटर उसमें रहेंगे तो शायद से भाई कुछ तो वो कोशिश करे, कुछ तो हाथ पैर मार ले, डूब रहे कंपनी, कुछ तो कोशिश कर ले, क्योंकि देखा गया तो उनका ही पैसा डूब रहा है। तो अगर कल रिकवर हुआ तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा भी प्रमोटर का ही होगा। तो इसीलिए थोड़ा मैं चेक कर लेता हूँ कि किसी पेनी स्टॉक में अगर प्रमोटर की ठीक ठाक होल्डिंग देखने को मिल रही है तो उसको भी मैं नोट कर लेता हूँ। इसका अर्थ ये नहीं कि उसमें ब्लाइंडली जाना है करके, बट इससे हमारा थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें पॉइंट नंबर फोर, बिजनेस। ये तो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये मल्टीपल टाइम मैं आपको सिखा चुका हूँ कि किसी भी पेनी स्टॉक में अगर जाना भी है फिर भी मैं उसका थोड़ा बहुत बिजनेस चेक कर लेता हूँ। बिजनेस चेक करना मतलब क्या दोस्तों, खास करके जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे सिखा के रखा है, यस इंडस्ट्री सेक्टर को चेक करना। कभी-कभी ऐसा होता है ना दोस्तों, एक इमर्जिंग सेक्टर स्टार्ट, उसका मतलब बोलते हैं ना टाइम स्टार्ट हो जाता है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ electric vehicle, renewable sector, solar power, green energy, clean energy, ये इसके पहले भी थे, बट अभी जाके उनको एक्सपोजर मिल रहा है। तो उस सेगमेंट में अगर कोई पेनी स्टॉक होगा तो शायद से वहाँ पे भी कुछ हम लोग को बदलाव देखने को मिल जाए। तो इसीलिए यहाँ पे बिजनेस देखना भी उतना ही इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे बन जाता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है, इसको आप नोट करके चल सकते हो। देन दोस्तों आ जाते हैं पॉइंट नंबर फाइव, एंड ये पॉइंट नंबर फाइव एंड सिक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो पॉइंट नंबर फाइव क्या है दोस्तों, यस स्टॉक स्प्लिट, बोनस जैसी चीज़ें यहाँ पे आना। मतलब आप लोगों ने यहाँ पे देखा होगा दोस्तों, कुछ कंपनी ऐसी रहती है जिसका शेयर प्राइस बहुत ऊपर रहता है एंड वो स्टॉक स्प्लिट लेकर आते हैं एंड शेयर का प्राइस नीचे आ जाता है। बट कुछ कंपनी दोस्तों हम लोगों ने ऐसी भी देखी जिसका शेयर प्राइस था सिक्सटी सेवेंटी एंड उनके मैनेजमेंट में स्टॉक स्प्लिट लेके आए एंड शेयर का प्राइस लेके आए सिक्स छः से सात रुपया। अभी वो पेनी स्टॉक नहीं था, मार्केट कैप के हिसाब से मिड कैप ही था, बट फिर भी प्राइसिंग के हिसाब से आप देख सकते हो छः से सात रुपये का स्टॉक। एंड ऐसे स्टॉक में क्या हो जाता है, रिटेलर्स घुस जाते हैं एंड क्या हो जाता है, यस जो वॉल्यूम रहते हैं वो हम लोग को ऐसे शेयर्स के बढ़ते हुए देखने को मिल जाते हैं एंड इस चीज़ के चलते शेयर में हम लोग को तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल सकती है। इसी का बेस्ट एग्जाम्पल मैं आप लोगों को दे सकता हूँ ट्राइडेंट लिमिटेड। कोई रिकमेंडेशन नहीं है, इसी से रिलेटेड मैंने वीडियो पहले ही बना के रखा होता। हमारा जो दूसरा चैनल है एस एम के सी, आपको पता ही है, बहुत सारे लोग पूछ रहे भी रहे थे, सर आपने कैसे आइडेंटिफाई किया कि ट्राइडेंट तीन रुपये पे था, छः रुपये पे था, आपको कैसे पता था कि ये इतना अच्छा कर सकता है करके। इतना अच्छा मतलब आप चेक कर रहे ना, ट्राइडेंट यहाँ पे तीन चार रुपये पे था, उसके बाद ये कहाँ से कहाँ चला गया, लिटरली हज़ार परसेंट के आसपास रिटर्न्स बने। ठीक है, अगर आपको मेरा पुराना वीडियो देखना है उसका लिंक भी मैं ऊपर आई बटन पे दे देता हूँ, जाकर चेक कर लेना। तो लॉजिक यही था दोस्तों कि यहाँ पे ट्राइडेंट में किसी को कोई रुचि नहीं थी, साठ सत्तर पे चलता था, उसके बाद स्प्लिट आया, शेयर छः रुपये पे आ गया। उसके बाद कोविड के बाद के बाद तीन रुपये तक भी आया था, ठीक है। उसके बाद देखा गया प्रमोटर की होल्डिंग 70% प्लस भी देखने को यहाँ पे मिल रही है, और अच्छी बात। एंड जो चार्ट का क्राइटेरिया भी है वो भी आप देख सकते हो, लेफ्ट टू राइट हम लोग को ऐसा ही देखने को मिल रहा था, थोड़ा बहुत ऊपर ही था। तो ये सारे पैरामीटर्स देखकर ऐसा लगा था कि चलो भाई अंधेरे में तीर चलाना ही है तो इसमें क्यों नहीं चला सकते। तो इसीलिए मैंने आप लोगों को स्टडी करने के लिए वो स्टॉक यहाँ पे दिया था, ठीक है। एंड उसके बाद आप देख सकते हो कि लॉजिक के साथ तुक्का लगाओगे ना तो चलिए कुछ तो मैजिक हो सकता है, एंड इसीलिए वो मैजिक हुआ भी। हाँ, उसके लिए भी टाइम लगा बट हुआ मैजिक। एंड उसके बाद आपको पता है Trident एकदम पॉपुलर बना, एकदम रॉकेट की तरह भागा। एंड फिर देन उसके बाद आपको पता ही है जब स्टॉक एकदम रॉकेट की तरह भागता है तो कमज़ोर इन्वेस्टर तो आ ही जाते हैं, चलो खरीदो करके टॉप पे बिना सोचे समझे। फिर अभी नीचे आया तो थोड़ा उनको मतलब तकलीफ हो रही है। सो बताने का मकसद क्या है कि अगर आप दाव भी लगा रहे हो, तुक्का भी लगा रहे हो, कुछ तो मतलब लॉजिक होना चाहिए। अगर मैं आपको पूछूं कि भाई आप किसी स्टॉक में क्यों जा रहे हो, वो क्यों का जवाब आपके पास होना चाहिए। सही गलत वो तो बात की बात है भाई, बट जवाब कुछ है ही नहीं, बस ऐसे ही आग बंद करके अगर तुक्केबाजी कर रहे हो तो फिर वो गलत है। देन दोस्तों आ जाते हैं पॉइंट नंबर सिक्स की ओर। ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट, बट ये थोड़ा टफ है, बट इसके ऊपर भी मैंने अलग से वीडियो बनाया था एंड वहाँ पे भी एक्सपेरिमेंट किया था एंड वो भी सक्सेसफुल रहा। एंड वो था दोस्तों कंपनी लॉ, मतलब कॉर्पोरेट लॉ की बात करें, कंपनी लॉ की बात करें, अभी कानून यहाँ पे रहते हैं, आपको पता ही है कंपनी जो चलानी है तो इससे रिलेटेड रूल्स रेगुलेशंस बना के रखे हुए हैं। एंड दोस्तों हम लोगों ने देखा है बहुत बार कंपनी लॉ में ना चेंजेस भी हो जाते हैं। एंड खास करके देखा गया ना तो जो छोटी कंपनीज रहती है ना, जो डूबी हुई कंपनीज, उसको कौन खरीद लेता है? बड़े प्लेयर्स खरीद लेते हैं। एंड इससे रिलेटेड ना लॉ में ना बार बार चेंजेस होते रहते हैं। एंड अगर उसकी अगर आपको अच्छी खासी समझ है ना तो आप वहाँ पे कभी मौका देखकर चौका भी लगा सकते हो, या फिर आप एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि बहुत बड़ा पैसा लगाना चाहिए। और ऐसा ही एक्सपेरिमेंट इसके पहले भी हम लोगों ने यहाँ पे किया था, आपको याद है insolvency bankruptcy code, yes IBC code introduce यहाँ पे किया गया था। वहाँ पे अगर छोटी कंपनी को अगर यहाँ पे कमेटी ऑफ क्रेडिटर से अगर आपको अप्रूवल यहाँ पे चाहिए खरीदने से रिलेटेड बड़ी कंपनीज की ओर, तो पहले कुछ तो रूल था 75% के आसपास वोट्स आने चाहिए करके, एंड बाद में वो रूल यहाँ पे बदल कर 66.66% किया। अभी कितना है चेक करना पड़ेगा, बट ये रूल्स में हम लोग को बदलाव होते हुए देखने को मिले थे एक बड़ी पार्टी को फ़ायदा होने के लिए। एंड तभी मैंने एक स्टॉक को कवर किया था, आपको बोला था कि भाई ये कंपनी अच्छा कर सकती है जिसका नाम है Alok Industry. आज के दिन की बात नहीं कर रहा हूँ, कितने सारे लोग अभी पूछते हैं वही सर Alok Industry आपने कैसे बताया था, तभी तीन चार रुपये पे चलता था, एंड बाद में अगर आप देखोगे ये स्टॉक लगभग लिटरली साठ रुपये के आसपास चला गया था, सिक्सटी रुपीज़ कितने का था तभी चार पाँच रुपये। अगर आपको वो वाला भी वीडियो देखना है उसमें तो मैंने सीधा सीधा आपको बताया था कि क्या होने वाला है, कौन सी कंपनी इसको खरीद सकती है करके, उसका लिंक भी मैं ऊपर आई बटन पे दे रहा हूँ। इन वीडियोस को स्किप मत करना, जितने भी लिंक मैंने आपको दिए हैं आपको डिटेल में समझ में आएगा कि कैसे पेनी स्टॉक्स को भी लॉजिक के साथ चुनकर फ़ायदा आप उठा सकते हो करके, ठीक है। एंड यही रीज़न था कि दोस्तों आप देख सकते हो कि स्टॉक तीन चार रुपये से साठ तक यहाँ पे चला गया, गजब का फ़ायदा हुआ। आज भी अगर देखा गया बीस रुपये का है फ़ायदा यहाँ पे हो रहा है। एंड अभी लोग पूछते सर Alok Industry में जाए, अरे अभी नहीं, अभी गेम ओवर हो गया, वो कानून बदला, उस चीज़ के चलते इनको फ़ायदा मिला, कहानी ख़त्म, दी एंड।
ठीक है, ये ऐसा, यही प्रॉब्लम होता है कि सब कुछ खत्म होने के बाद बहुत सारे लोग जाग जाते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। तो ये दोस्तों समरी के फॉर्म में अगर मैं बात करूँ, ये पाँच से छः क्राइटेरिया आपने स्टडी करने, इसको बार बार गो थ्रू करना है, आपको पता चलेगा मार्केट में ऐसे शेयर्स आपको फिल्टरेशन लगाकर कुछ शेयर्स आपको मिल जाएंगे पेनी स्टॉक्स। एंड उसमें जैसे मैंने ये भी कहा है कि रद्दी का पैसा मतलब बहुत ही कम पैसा, इतना पैसा कि अगर आप कल खो भी दो तो आपको कोई फाइनेंशियली कोई दिक्कत यहाँ पे ना हो, तो उससे आपको एक्सपेरिमेंट करके देखना है, ठीक है। उससे आपको पता चलेगा कि कैसा आउटकम निकल कर आता है। ऐसे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट मैं अपने लाइफ में यहाँ पे कर चुका हूँ, कभी सफल भी रहा हूँ, कभी असफल भी रहा हूँ, ठीक है। तो यही सबसे मेजर चीज़ है दोस्तों, इसको अगर आप फॉलो करोगे तो आपको अच्छे खासे रिटर्न्स या फिर रिजल्ट पेनी स्टॉक्स में भी देखने को आप मिल सकते हैं। तो आप पूछते हो ना कि सर आप पेनी स्टॉक्स को कैसे आइडेंटिफाई करते हो, इतना सही कैसे जाते हो, तो यही पाँच छः क्राइटेरिया मैं लगाता हूँ, ठीक है। इसी चीज़ के चलते अच्छा खासा सक्सेस भी यहाँ पे मिल जाता है। एंड नो डाउट दोस्तों, ओपनली कहना चाहूँगा, लक का भी पार्ट होता है। यस, लक भी आपके साथ कभी-कभी होना चाहिए। कुछ पेनी स्टॉक ऐसे होते हैं तुरंत भाग जाते हैं, कुछ पेनी स्टॉक ऐसे भागते ही नहीं है। पेनी स्टॉक को मारो गोली भाई, fundamental strong share, H D F C, A M C जैसा स्टॉक, निप्पॉन लाइफ जैसा स्टॉक, I T C जैसा स्टॉक कितने सालों तक चले ही नहीं थे, चार चार पाँच पाँच साल। एंड देखा गया तो ये पेनी स्टॉक है, तो कोई भरोसा नहीं है। तो इसलिए लक का भी होना बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका लॉजिक बीजिक सब कुछ सही हो, क्या पता स्टॉक भागे ही ना, क्योंकि देखा गया तो यहाँ पे कोई रहता तो है नहीं, ठीक है। मतलब बड़े प्लेयर्स की निगाहें नहीं होती, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की भी खास निगाहें होती नहीं है, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट भी आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। तो जितना भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे यहाँ पे मैंने कवर कर लिया। एंड खास करके जैसे मैं बार-बार कह रहा हूँ कि जो मैंने वीडियोस दिए हैं, तीनों वीडियो की लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट सेक्शन में पिन करके दे रहा हूँ, जो मैंने एस एम के सी चैनल में कवर किए थे सारे पेनी स्टॉक्स को कवर करने के लिए, तो उसके पीछे का लॉजिक भी वही था। आप उन वीडियोस के ऊपर जाइए, देखिए तो आपको पता चलेगा। खास करके Alok Industry वाला एग्जाम्पल देखिए, Trident वाला देखिए, तो आपको प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो चलिए, बहुत लंबा चौड़ा वीडियो यहाँ पे हो चुका है, बट फिर भी आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा होगा तो आप चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी यहाँ पे कर सकते हो। एंड फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब भी यहाँ पे कर लेना। सो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।